सबी को मेरी ओर से नमस्कार मैं हूँ जैन पटनाए आप सबी का मेरे चैनल में स्वागत है अगर आप मेरी वीडियो में नए हैं तो सस्क्राइब जरूर कीजेगा और बेल आइकन को दबाईएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेर जरूर कीजेगा इससे मुझे बहुत हेल्प और मोटिवेशन मिलेगा आज मैं आपसे डिसकस करने वाला हूँ फरमाईशी चक्करदार और कमाली चक्करदार सबसे पहले जानते हैं फरमाईशी चक्करदार क्या होता है इसमें परन जैसे बोल होते हैं और परन की तरह लास्ट में एक तिहाई होती है जिस परकार तिहाई के तीन पले होते हैं इसमें पहले वरतन में तिहाई का पहला धा सम पे आता है और तीसरे वरतन में तीसरा धा सम पे आता है जहां पूरी फरमाईशी परन पूरी होती है तो ये होती है फरमाईशी चक्करदा इसके बाद दूसरी है कमाली चक्करदा कमाली चक्करदार में भी तीन पले होते हैं परन की तरह ही जैसे ये पहला दूसरा तीसरा पल्ला है कमाली चक्रदार में क्या होता है तीन तिहाईयों के तीन धा होते है जैसे की धा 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 ये पहली तिहाई हो गई पहले अवत्तन में पहली तिहाई का पहला धा जैसे ये तीन तिहाईया है धा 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 ये तीन तिहाईया है तीन में से पहली तिहाई का पहला धा समपे आएगा ये कमाली चक्रदार का रूल है उसके बाद जब अगला पला आएगा दूसरा पल्ला दूसरे पल्ले की दूसरी तिहाई पहली तिहाई धा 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 और दूसरी तिहाई का दूसरा धा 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 दूसरे पल्ले की दूसरी तिहाई का दूसरा धा संपे आएगा उसके बाद तीसरे वर्तन में तीसरी तिहाई का तीसरा धा यानि की आखरी ध संपर आएगा ये कमाली चक्करदार का रूल होता है तो मैं आपसे जो बोल डिसकस करने वाला हूं ये पंजाब घराने के बहुत ही famous बोल है ये आपने अल्ला रखा जी की वीडियो और जाकिर जी की वीडियो में भी काफी सुना होगा ये पंजाब के बहुत ही famous बोल है मैंने इन दोनों परनों के लिए same बोल चुने है मैं आपको उन्ही same बोलों में एक फरमाईशी चक्करदार परन सिखाऊंगा और एक कमाली चक्करदार परन सिखाऊंगा तो आएए आज का lesson start करते हैं सबसे पहले फरमाईशी चक्करदा सुन लेते हैं आप मेरे साथ तीन ताल की counting गिनिये मैं आपको फरमाईशी चक्करदार बोल के सुनाता हूँ अब ये पहला पला है फरमाईशी चक्करदार का और पहला धा सम पे आया है ठीक है? दुबारा से देखते हैं तो दूसरे पल्ले का दूसरा धास हम पे आया है और तीसरे वर्तन में तीसरे पल्ले का तीसरा धास हम पे आया है इसको एक बर बजा के देखते हैं उसके बाद मैं विस्तार से इसके बोल भी आपको बताऊंगा अब इसके बोलों को विस्तार से देखते हैं त्र त्र वाला बोल बजाना है और त्र फिर से देखते हैं यहां तक धान का बोल है यानि की धा को बजा के छोड़ देना है तो उसकी आंस ना का बोल प्रनाउंस करेगी उसके बाद धानगते कता क धानगते कता क धानगते कता क धिर धिर का बोल है धिर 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 कित तक तेरे कित था धिर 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 कित था यह तिहाई है एक बार पूरा बोल दुबारा से देखते हैं देन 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 ते टे दे उसके बाद बेदम से देन दोबारा से वो पूरा बोल उट जाएगा ठीक है तो ये है फर्माईशी चक्कर्ण। अब इसको एक अच्छी टेमपो पर बजा के देखते हैं 1, 2, 3, start तो ये थी फर्माईशी चक्करदार तो इसके बाद बढ़ते हैं कमाली चक्करदार पर एक बार मैं आपको कमाली चकरदार सुनाता हूँ उसके बाद उसको विस्तार से देखेंगे तो जैसे कि आपने ध्यान दिया इसके दूसरे पले के दूसरी तिहाई का दूसरा धा सम पर आ रहा है एक बार फिर से देखते हैं अब मैं पूरे तीनों बरतन बोलूँगा आप मेरे साथ काउंट कीजिएगा वान तू थी स्टा तो ये है कमाली चक्रदार इसको कमाली नाम इसके सोरूब की वज़े से मिला है अब इस कमाली चक्रदार को एक बार बजा कर देखते हैं उसके बाद विस्तार से मैं इसके बोल आपको बताऊंगा आप मेरे साथ काउंट भी कर सकते हैं वान तू थी स्टा तो ये है कमाली चक्रदार परण अब इसके बोल देख लेते हैं इसके स्टार्टिंग वाले सारे बोल सेम ही है जो फरमाईशी चक्रदार में जैसे मैंने बताये थे स्टार्टिंग है इसमें बस आपने आखिर की तिहाई बदल नी है और सेम बोल में आपके कमाली चक्रदार और फरमाईशी चक्रदार दोनों तयार हो जाएंगे एक बार दुबारा से देखते हैं 1,2,3, start अब इसमें ब्रेक है मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था अगर आपको आदी मात्रा, सवा मात्रा और पोने मात्रा का ग्यान लेना है मैंने पीछे 35 नंबर वीडियो अपलोड किया है वो भी देख सकते हैं तो ये आदी मात्रा का गैप है इसको हम 1, 2 या end half से count कर सकते हैं एक बार फिर से slow tempo में ये परन देखते हैं 1, 2, 3 स्लाट तिन थिर स्लाट तो ये है कमाली परण अब इसको एक बार मैं काउंट करके आपको बताता हूँ अब मेरे साथ बोलने की प्रेक्टिस कीजिए वान तू थी स्था तो अब इसको एक अच्छी टेंपो पर बजा के देखेंगे आप मेरे साथ काउंट भी कर सकते हैं वान तू थी स्था इसको 은 मेरे सकते हम पर बोलने के देखे ख में ठाप हुआ अब मेरे अच्छी टा कर दो लिए तो ये है कमाली चक्रदार परंग, ये पंजाब घर आने की कॉंपोजिशन है, उमीद है ये लेसन आपको बहुत अच्छा लगा होगा, आप कमेंट्स में मुझे बता सकते हैं कि आपको कैसा लगा, और आगे आप कौन सा लेसन जानना चाहते हैं, अगर आपको अच्छा तो लाइक जरूर कीजेगा, इससे मुझे बहुत मॉटिवेशन मिलता है, अगली वीडियो में मिलते हैं, धन्यवाद.